Laxoclear सिरप जो है इसके बीच में सोडियम पाइकोसल्फेट एक्टिव इंग्रेडिएंट के तौर पे प्रेजेंट होता है, जो कि एक laxative मेडिसिन है और जिसको कि कॉन्स्टिपेशन से रिलीफ प्रोवाइड करने के लिए यूज़ में लाया जाता है। तो कॉन्स्टिपेशन के बीच में किसी भी पर्सन को जो है बहुत ज़्यादा कब्ज वगैरह हो जाती है और उसकी आंतों के बीच में जो वेस्ट प्रोडक्ट्स जो होता है तो वो वहाँ पे ही जो है एक तरह से इकट्ठा हो जाता है और बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है उसको बॉडी से बाहर निकालने में और वो जो मल वगैरह होता है बॉडी के बीच में तो वो बहुत ज़्यादा हार्ड जैसा हो जाता है। लैक्टोक्लियर सिरप की कंपोजिशन की अगर हम लोग जो है बात करें तो ईच फाइव एम एल के बीच में सोडियम पाइकोसल्फेट फाइव एम जी जो है प्रेजेंट होता है, जो कि शुगर फ्री जो है होता है। तो लैग्जोक्लियर सिरप जो है जो सिंपली जो मसल्स जो होते हैं बाउल्स के तो उनको एक तरह से स्टिमुलेट करता है हमारी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालने के लिए और साथ में ही जो स्टूल्स वगैरह मल वगैरह होता है बॉडी के बीच में तो उसको भी ये सॉफ्ट कर देता है। तो ये लैग्जोक्लियर सिरप जो है तो ये शॉर्ट टाइम के लिए आप लोगों को कॉन्स्टिपेशन से जो है रिलीफ प्रोवाइड करेगा। अगर कॉन्स्टिपेशन किसी भी वजह से है तब भी जो है ये आप लोगों को कुछ समय के लिए जो है कॉन्स्टिपेशन से रिलीफ प्रोवाइड करेगा। तो अगर हम लोग जो है डोज एंड ड्यूरेशन की बात करें तो आप लोगों को जो है डोज एंड ड्यूरेशन जो है डॉक्टर के रिकमेंडेशन से ही जो है यूज़ करनी है, क्योंकि डोज एंड ड्यूरेशन जो है आप लोगों की एज के ऊपर डिपेंड करेंगी और साथ में ही आप लोगों की कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेंगी। सोडियम पाइकोसल्फेट सिरप या फिर लैग्जोक्लियर सिरप भी बोल सकते हैं, जो कि किसी भी पर्सन को जिसको कि कब्ज वगैरह है, कॉन्स्टिपेशन है, तो उसे जो है उस पर्सन को रिलीफ प्रोवाइड करने में इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करती हैं। तो कॉन्स्टिपेशन के बीच में क्या होता है कि जो स्टूल्स वगैरह हैं तो वो हमारी बॉडी से जो है नहीं निकल पाते हैं, बहुत ज़्यादा हार्ड जैसे हो जाते हैं और साथ में ही जो लार्ज इंटेस्टाइन्स जो गट वगैरह होती हैं तो उसके बीच में मूवमेंट जो होती है स्टूल्स की तो वो भी जो है सही से नहीं हो पाती हैं। तो ये लैग्जोक्लियर सिरप जो है सिंपली जो बॉल की मूवमेंट जो होती हैं तो उसको भी बढ़ा देता है और जिससे कि स्टूल्स जो है ईजिली बॉडी से जो है बाहर निकल जाते हैं। तो इस तरह से जो है जो सिरप आप लोगों को कॉन्स्टिपेशन से जो है रिलीफ प्रोवाइड करेगा। तो आप लोगों को जो है इस सिरप को नाइट के टाइम में सोने से पहले जो है पीना है खाना खाने के बाद, और एक फिक्स टाइम के ऊपर आप लोगों को हर दिन जो है इसको यूज़ करना है, तभी आप लोगों को जो है इसके बेटर रिजल्ट्स जो है देखने को मिलेंगे। तो आप लोगों को इसको जो है एक हफ्ते से ज़्यादा के टाइम के लिए यूज़ नहीं करना है, मिनिमम एक हफ्ते तक आप लोगों को जो है इसको यूज़ करना है। अगर आप लोगों को कोई भी इम्प्रूवमेंट वगैरह नहीं दिखती है तो आप लोगों को डॉक्टर को कंसल्ट करना है। तो इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स भी देखे जाते हैं, जैसे कि नौसिया, वोमिटिंग, हेडेक होना, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट होना, एब्डोमिनल पेन होना, एब्डोमिनल क्रैम्प्स आना और डायरिया भी जो है हो सकता है। तो आप लोगों को इस सिरप को यूज़ करते समय जो है कुछ लाइफस्टाइल्स के बीच में चेंजेस भी करनी है, जैसे कि आप लोगों को जो है रिच फाइबर डाइट जो है उसको कंज्यूम करना है, जिसके बीच में आप लोग अनाज की रोटी जो है खा सकते हैं और साथ में ही सीरियल का यूज़ कर सकते हैं, फ्रूट्स और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जो है उनको आप लोग जो है यूज़ कर सकते हैं, जो कि बॉल की हेल्थ को जो है मेंटेन करने में इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करेंगे। और साथ में ही आप लोगों को जो है खूब पानी वगैरह जो है हर दिन पीना है। मिनिमम आप लोगों को छः से लेके आठ ग्लास तक जो है पानी को जो है कंज्यूम करना है और साथ में ही रेगुलर एक्सरसाइज करनी है जब आप लोग जो है इस मेडिसिन का यूज़ कर रहे हों उस दौरान। और ये जो सोडियम पाइकोसल्फेट जो है इसको आप लोगों को लंबे समय तक के लिए यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उसे जो है डिहाइड्रेशन जो है हो सकती है और साथ में ही फ्लूइड और सॉल्ट का इम्बैलेंस जो है बॉडी के बीच में हो सकता है और साथ में ही जो इंटेस्टाइन की जो टाइटनेस जो होती है तो उसको भी जो है इससे अफेक्ट हो सकता है। तो आप लोगों को लैग्जोक्लियर सिरप को जो है आ, किसी भी दूसरी मेडिसिन के साथ जो है नहीं लेना है, क्योंकि उससे जो है दूसरी मेडिसिन की जो अफेक्टिवनेस जो है वो जो है इंटरप्ट हो सकती है। तो आप लोगों को मिनिमम दो घंटे का जो है गैप जो है रखना है किसी दूसरी मेडिसिन के साथ अगर आप लोग जो है इसको यूज़ कर रहे हैं तो उस दौरान आप लोगों को लैग्जोक्लियर सिरप का जो है एक हफ्ते से ज़्यादा टाइम के लिए यूज़ नहीं करना है। मिनिमम एक हफ्ते तक यूज़ करें, अगर इम्प्रूव होता है तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो डॉक्टर को कंसल्ट करना है, क्योंकि अगर लंबे समय तक के लिए आप लोग जो है इसका यूज़ करते हैं तो उससे जो laxative एक्शन जो होता है, जिससे कि बॉल मूवमेंट जो है प्रोड्यूस होती है, तो उसके ऊपर डिपेंडेंसी हो जाएगी इस सिरप के ऊपर एक तरह से आप लोगों की बॉडी की। अगर हम लोग जो है प्राइस की बात करें तो 120 ml की बॉटल आप लोगों को 85 रुपये की जो है मिल जाएगी। आप लोगों को इस सिरप को परचेज करने से पहले इसकी एक्सपायरी डेट को एक बार जो है चेक कर लेना है। साथ में ही आप लोगों को इस मेडिसिन को जो है बच्चों से दूर रखना है। कॉन्स्टिपेशन जो है एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके बीच में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती है, जो भी स्टूल्स वगैरह होते हैं आप लोगों की बॉडी के बीच में वो जो है बाहर नहीं निकल पाते हैं, क्योंकि आप लोगों की जो डाइट होती है उसके बीच में बहुत ही कम फाइबर्स होते हैं और साथ में ही जो फ्लूइड वगैरह आप लोग लिक्विड जो पीते हैं हर दिन तो वो भी बहुत ज़्यादा कम कंज्यूम करते हैं, उस वजह से कॉन्स्टिपेशन हो सकता है। या फिर जो आप लोगों के इंटेस्टाइन्स के मसल्स हैं तो उसके बीच में बहुत ज़्यादा पोर फंक्शंस जो है होते हैं, जिस वजह से जो है कॉन्स्टिपेशन हो सकती है। या फिर कोई पर्सन जो है बहुत लंबे टाइम के लिए जो है बेड के ऊपर लेटा रहता है तो उसे भी जो है कॉन्स्टिपेशन हो सकती है। या फिर कोई पर्सन जो है एक्सरसाइज ही नहीं करता है डेली तो उससे भी जो है कॉन्स्टिपेशन हो सकती है। तो कॉन्स्टिपेशन के दौरान जो है बहुत ज़्यादा इनफ्रिक्वेंट बाउल मूवमेंट जो है देखी जाती है, सही से जो है बाउल मूवमेंट जो है वो नहीं होती है, जिससे कि जो स्टूल्स वगैरह हैं वो हमारी बॉडी के बीच में जो है एक तरह से ड्राई हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा पेनफुल और हार्ड जो है एक तरह से हो जाता है उसको बॉडी से बाहर निकालना।
अगर कोई प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है, तो उनको जो है इस मेडिसिन का यूज़ करने से पहले एक बार जो है डॉक्टर को कंसल्ट कर लेना है। लैग्जोक्लियर सिरप जो है साथ में ही जो गैस होती है तो उसको भी हमारी बॉडी से जो है ईजिली निकालने में भी इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करता है। कॉन्स्टिपेशन जो है तब होता है जब जो नॉर्मल एक्शन जो होता है लार्ज इंटेस्टाइन्स के मसल्स का, तो वो जो है स्लो डाउन हो जाता है, जिससे कि जो बेस्ट पार्ट जो कि स्टूल्स हमारी बॉडी के बीच में प्रेजेंट होता है तो वो जो है सही से ईजिली हमारी बॉडी से नहीं निकल पाता है। Sodium picosulfate सिरप जो है जो एक laxative मेडिसिन है और जो कि कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट करने में इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करती है। जो सिंपली जो मोमेंट जो होती है हमारी इंटेस्टाइन्स के बीच में तो उसको जो है बढ़ा देते हैं और जिससे कि ईजिली स्टूल्स जो हैं, जो मल, जो वेस्ट प्रोडक्ट जो होता है हमारी बॉडी के बीच में, तो वो ईजिली जो है वो निकल पाता है। सोडियम पाइकोसल्फेट सिरप जो है साथ में ही जो दूसरी मेडिसिन के साथ यूज़ में लाई जाती है जब सर्जरी वगैरह होती है उस दौरान बाउल की क्लीनिंग के लिए।